हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? I hope आप सब ठीक होंगे। यहाँ पर देखिए मैंने fabric लिया है जिसका मेजरमेंट 6.5 और इधर से भी ये 6.5 इंच का fabric है। मैंने यहाँ पर ये टू fabric लिया है। टू fabric के बाद मैंने इसको एक बार डबल फोल्ड कर लिया है। फिर उसके बाद मैं एक फोल्ड और कर लूँगी, यानी टोटल हमें यहाँ पर इसको फोर फोल्ड कर लेना है। fabric को फोर फोल्ड करने के बाद इसको सेट कर लिया है और मैंने यहाँ पर ये थ्री थ्री इंच पे निशान लगाते हुए इसमें हाफ सर्किल बना लूँगी। इस तरीके से आप कॉर्नर से मेजरमेंट लेते रहिए और थ्री थ्री इंच पे एक इस तरीके से छोटे छोटे निशान लगा के इस तरह यहाँ पर आप सर्किल बना लीजिए। मैं यहाँ पर इसको पूरा एक साथ बना लेती हूँ। बनाने के बाद जो मैंने यहाँ पर लाइन ड्रॉ की है उस लाइन को मैं कट कर लूँगी। कट करने के बाद देखिए हमारा यहाँ पर एक सर्किल बन के रेडी है। सर्किल के हमारे टू पीस हैं। आप यहाँ पर चाहो तो सिंगल पीस कट करके और दूसरे को इसके ऊपर भी रख सकते हैं। उसके बाद मैंने ये फॉर्म लिए है जो हमारे सूट के अंदर निकलती है, मैंने उस फॉर्म का यूज़ किया है। आप यहाँ पर फॉर्म का, बुकरम का, किसी का भी यूज़ कर सकते हो। इसको मैंने यहाँ से इसको पूरे राउंड शेप में इसको फॉर्म को इसे अटैच कर लिया है। जो भी एक्स्ट्रा फॉर्म होगा हम उसको कट कर लेंगे। यहाँ पर कट करने के बाद मैंने यहाँ पर राउंड शेप इसको सेट कर लिया है। उसके बाद मैंने दूसरा fabric लिया है बिना फॉर्म वाला। उसके बाद मैंने यहाँ पर ये थ्री थ्री इंच के fabric लिए हैं छोटे छोटे, मैंने कंट्रास्ट में लिए हैं। आप चाहो तो सेम fabric का भी यूज़ कर सकते हो। इस तरीके से ये मैंने डिज़ाइन बना के इसको मैं यहाँ इसको स्टिच कर दूँगी। इसी तरह दूसरा पीस भी लेंगे, दूसरे पीस को भी वैसे ही बस इसको पहले एक फोल्ड करेंगे, उसके बाद हम ट्रायंगल शेप में इसको दोनों साइड से इसको फोल्ड कर देंगे। इसी तरह मैं सारे पीस को मैं फोल्ड करती रहूँगी और यहाँ पर जो हमारा सर्किल है उस सर्किल में मैं यहाँ पर इसको अटैच कर दूँगी। तो आप पहले इन सारे पार्ट्स को अटैच कर लीजिए। अगर आप एक साथ ऐसा अटैच नहीं कर सकते तो पहले आप इन छोटे छोटे पीस को रेडी कर लीजिए। उसके बाद आप पीस को रेडी करने के बाद आप अपने यहाँ पर इसके अंदर रेडी कर लीजिए। यहाँ पर देखिए मैंने सब जगह इसको लगा लिया पूरे राउंड में और जो भी मेरे एक्स्ट्रा कॉर्नर्स निकल रहे हैं मैं उन एक्स्ट्रा कॉर्नर्स को कट करके इसको फिनिश कर लूँगी। अब दोनों को एक दूसरे के ऊपर रखेंगे। जहाँ पर हमारी सिलाई आई है जस्ट उस सिलाई के ऊपर मैं इसको स्टिच कर दूँगी और थोड़ा सा पार्ट हमें खुला रखना है ताकि मैं इसको सीधा कर सकूँ। यहाँ पर मैंने इसको स्टिच कर लिया है। स्टिच करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा पार्ट ओपन है, यहाँ पर छोटे छोटे कट लगा लेंगे जिससे हम इसको सीधा करेंगे तब हमारे यहाँ अच्छे से इसको राउंड शेप की फिनिशिंग आ जाए। तो हम पहले यहाँ पर पूरे राउंड में इसको कट कर लेंगे। कट करने के बाद जो हमने यहाँ पर खुला रखा था उस वहाँ से उसकी हेल्प से मैं यहाँ पर पूरे राउंड शेप को बाहर निकाल लूँगी ताकि हमारा ये सीधा हो जाए। अच्छे से इनकी पीस की इनको खींचते हुए अच्छे से मैं इसकी शेप को बाहर निकाल लूँगी और इसको सेट कर लूँगी। सेट करने के बाद जो हमारा यहाँ पर पीस खुला रहा हुआ है उस पीस को अच्छे से अंदर डालते हुए पूरे राउंड शेप में इसको अच्छे से इसको सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद मैं इसके यहाँ पर पूरे राउंड में इसको मैं स्टिच कर लूँगी।
यहाँ पर मैं इसको देखिए स्टिच कर लिया। स्टिच करने के बाद हमारा यहाँ पर tea coaster बन के रेडी है। आप चाहो तो इसको बीच में से क्विल्ट कर सकते हो, लेकिन मैंने बीच में से क्विल्ट इसलिए नहीं किया क्योंकि इस फॉर्म पे थोड़ा धागा अच्छा नहीं चलता, इसलिए मैंने यहाँ पर इसको क्विल्ट नहीं किया है। देखिए बनने के बाद बिल्कुल रेडी है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताना आज का आइडिया कैसा लगा। Thank you for watching.